बॉली और एक्ट्रस विपासा बासू और करन सिंग्रोवर इन दिनों मुंबई से दूर मॉल्डीव्स में वैकिशन मना रहा है इस कपल ने 12 नवंबर को अपनी लाडली देवी का पहला जन दिन सेलिबरेट किया था इस दिन पूरे देश देवाली सेलिबरेट कर रहा था त इस कपल ने इंस्ट्रग्राम के जर्य अपने फैंस के साथ साजा की थी और बीटी के पहले जन दन का वीडियो करन और विपाशा ने इंस्ट्रग्राम पर शेयर किया है जिसमें देख सकते हैं कि देवी ने अपने बोदे पर पिंग कलर की फ्रॉक पहनी थी देवी अपनी फूल ये लक्षमी और गनेश के साथ नजर आ रही है इस वीडियो के बैग्राउंड में महालक्षमी मंत्र सुनाई दे रहा है देवी ने मेज पर रखी लक्षमी और गनेश की मुर्ति पर फूल चढ़ा रही है और कैपशन में लिखा है मौल्डिफ्स में देवी की देवाली पूजा वहीं अब उनका येलो स्वीम सूट पहने हुए एक फोटो सामने आया है इसमें बहुत क्यूट लग रही है बता दे कि विपाशा वासू ने मौल्डिफ्स लेकेशन से अपनी बेटी देवी पासू सिंग रोवर का एक प्यारा सा वीडियो शेयर किया है वीडियो में देवी को येलो कलर के बिकिनी में एक खिड़की के पीछे खड़ी होकर क्यूट अंदाज में देखा जा सकता है और वो होटेल के एक कमरे से सीन का आनंद ले रही थी वही जलक शेयर करते हैं विपाशा ने कैप्शन में लिखा की वाचर वेवी इसके अलाव आपको बता दे कि विपाशा वासू ने जो वीडियो शेयर किया है उसमें देखा जा सकता है कि करन सिंग रोवर और विपाशा वासू पुल में नज़र आ रहे है विपाशा ने रेड कलर के बिकिनी पहनी हुई है और साथ में उन्होंने अपनी बेटी देवी को गोद में लिया हुआ है विल में दोनों बेटी के साथ काफे मस्ती करते हुए दिखाई दे रहे हैं तब यह चानल विपाशा और करन एक दूसरे को लेप लॉक करने लगते हैं इस वीडियो पर सोशल मेरिया यूजर इस्ट ही सारे कॉमेंट्स कर रहे हैं सोशल मेरिया पर यह वीडियो आग की तरह फैल रहा है आपकी जानकारी के लिए बता दे कि विपाशा और करन सिंग ग्रोवर ने अपनी शादी के 6 साल बात पिछले साल 12 नवंबर को देवी का वेलकम किया एक्ट्रोस की फिल्मे करियर की बात करें तो इंड्रस्ट्री में उन्होंने कई ब्लॉक बॉस्टर फिल्मों में काम किया है मा बनने के बाद विपाशा ने काम से ब्रेक लिया हुआ है